हेलो फ्रेंड्स विल्कम तो मैं इस्टेडी फीट ओफ फिजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों टेली की तरह पेश्ट कोश्चनों का सिर्ज लेकि आगई हूँ आप सभी रेडिय हो जाएए कोश्चन का प्रैक्टिस करने के लिए प्रैक्टिस से ही आप अपने गलतियों को स इसे रिलेटेट चाहे यूपी का हो चाहे किसी भी एट का हो टिजेती प्रीटी हो मेरे चैनल पर सभी प्रकार के टॉपिक वाइज चिलिपर एकॉर्डिंग थीूरी सेसनुं से क्यूप प्रीविएस से कुशन करन मोमेंटम चैनल के प्लेवाइबल तोस्तों जैसा कि यहा खेल मनविज्ञान के अंतरगत टापिक होता है इससे कोशन हर बार आते हैं and 100% आते हैं इसलिए इस टापिक को आप अच्छे से कन्फर्म कर लेजेगा जैसे कि खेल मनविज्ञान में आपका जो बेक्टितु से बाड़ी टाइप है अभी प्रेडा है एक कोशन आते ही आते ह है इसमें गलती नहीं होना चाहिए तो अभी ट्रेडा से रिडेटर में तिंचार वीडियो अपलोड कर चुकी हूं और एक वीडियो और इकुल मिला करके पांच शे वीडियो रहेगा इससे बाहर आपको अभी ट्रेडा से कोश्चन नहीं आ सकता तो दोस्तों समय नस्टन है तो है कि आपको मिलान करना है तो मानसिक और इसनाईयु समंधी दबाव का अनुभाव है तौनाव क्या है मानसिक और इसनायो समंध्य जो दबाव होता है उसका अरुभा तौनाव याने की तौनाव होता है B है क्रोध क्रोध क्या है तो क्रोध है आपका B का C हो जाएगा किसी व्यक्ति के बिरुध नीच अपराद के प्रतित्तर में होता है जैसे आपके साथ कोई गलत ब्योहार कर दिया कोई गलत बुलाद आप तुरन तो उसके प्रतित्तर में कुरोधित होते है उसके बदले में C है कुंठा कुंठा क्या होता है C का 4 होगा यानि मांग की पूर्ति में अनुभाव गत प्रतिरोज से उत्पन नकरात्मक्ता ये कुंठा है D है चिंता चिंता क्या है दोस्तों इसका है 1 होगा यानि साररिक और मनोवेग्यानिक मांग और प्रतित्तर चंता के बीच जो आसंतुलर होता है इस प्रकार Allay निम्मर यहां पर राइत है इस प्रकार कोंशन पूच सकता है और next question है context related है जिसकी विशेष्टा आसंका भे है औरतनाह होता है और इसके साथ सक्रिअर आंदोनन भी होता है यह गलत है दोस्तों तरक आर है कि इस इसिति का उन्भो कतिपय वाता और अड़िय परस्थितियों को तनाव पूल समझने की ब्यक्तित्व स्वव्रित्ति के कारण और बढ़ी हुई दुस्चिंता के साथ इन परस्थितियों के प्रतिक्रिया के कारण होती है तो आपका आर सही है यानि कि ए गलत है और आर सही है आपसन नमबर टी यहां पर राइट है एंड दोस्तों एक पांसो चास नमबर का कोशन आपको पढ़ने की जुरुत नहीं है एंड नेक्ट कोशन है अभी कथन से ही रिलेटेड है खेल अभी कथन ए है कि खेल कूद और व्यायाम मनु विज्ञान सबसे बढ़ कर एक विज्ञान है इस कारण यह आवस्यक है कि आप मूल वेज्ञानिक प्रक्रिया को समझें और यह जाने कि किस प्रकार वेज्ञानिक ज्ञान का विज्ञास होता है तो A सही लग रहा है, तरकायर है कि बैग्यानिक और पेसेवर प्रक्रिया यानि ज्यान को A की कृत्य करने की सक्रिय, अनुप्युक्त खेल कूद और व्यायाम ब्योस्था में मनुप्यानिक कौसल को उप्युक करना काफी लाभदायक होगा तो दोस्तों यहां पर A और B दोनों सही है और R A की सही ब्याख्या है आफसर नमबर A यहां पर राइट होगा पर पर 5991 कोश्चन है तो फालके टाइम वेश करना अच्아 नहीं है चलते हैंने एक्स कोश्चन की तऱ निन मेंसे कौन सी उप्लबधी प्रेड़ा का चरण नहीं है तो उपलबधी प्रेडा का चरण है स्वायत्त चमता चरण समाजी के तुलना चरण एक एक चरण और नहीं है कौण तो बिसिस्ट चरण नहीं है फिर अभी कथन से related है अभी कथन ए है कि प्रेड़ा का एक वास्तविक विचार विक्सित करने के लिए खेल प्रदर्शन और ब्योहार पर गैर प्रेड़क प्रभाउं को पहचान करना और या आकलन करना सिखना है कि क्या प्रेड़क तत्व को आसारी से बदला जा सकता है तो ए तो सही लग रहा है तरक आर है कि ब्यक्ति के लिए लच्छ होता है वह होता है कि वह उपलब्दी प्रेड़ा के प्रभाव को समझने के लिए एक स्वायत एक क्रित इस तरह पहुंचे तो दोस्तों यहां पर सी राइट है ए सही है और आर गलत है एंड पांसर चुवन कोश्चन आपको फ़र्णने की जुरुत नहीं है ठीक है एंड पांसर पैस्पन कोश्चन पर चलते हैं कोश्चन है भावनात्मक परिपकता का विकास करने के लि इसको विकास करने के लिए कौन सा कौसल है तो नियंत्रक आवेग और तुष्टी का विलंबन यानि की भावनात्मक परिपकता का विकास करने के लिए नियंत्रक आवेग यानि की जो हमारे इंपॉल्स है आवेग है उनको कंट्रोल करना चाहिए कंट्रोलिंग इंपॉल्स यहां तुष्टी का बिलंबन डिलेंग ग्रेटिफिकेशन है नेक्स्ट है आपका सुची 1 का 2 से मिलान करना है तो यहां पर है दोस्तों कि क्रिया प्रसूत सिधान किस ने दिया था आप सबको पता है इसकीनर ने दिया था या किस से रिलेटेड है अधिगम सिधान से सिखने के सिधान था इसकीनर ने दिया था क्रिया प्रसूत सिधान त दूसरा है बिसिष्ट, इस्सिती बिसिष्ट सिधान, तो जो परिशितियों के अंसार ब्योहार करें, वो नितित तुसेली होता है, तो बी का टू का फोर हो जाएगा, एंड थ्री है समाजिक अधिगम सिधान, तो ब्यक्तित टू है, प्रस्टनालिटी जो निसित करता हो, सम करता है तो यानि थ्री का वन हो जाएगा है फूर है संग्यानात्मक मुल्यांकन सिधान तो ए हो जाएगा आपका अभी प्रेड़ा ठीक है इस प्रकार आफसर नंबर सी यहां पर राइट है और नेक्स्ट पोशन की तरफ चलते हैं मैं नेक्सा दोस्तो खिलार का आख्रामक्न ब्योहर निमने से प्रभावित होता है तो खिलार का आख्रामक्न हो और आपसन नमर A राइट है यानि कि A और C दल के साथ सरीगात्मक तादत में आकरामक ब्योहर कब होता है जब किसी समुम में आप है किसी ने आपको कुछ इमोशन को हर्ट किया तो उस समय आप उस पे क्रोधित हो जाते हैं आकरामक हो जाते हैं और लच्छे प्रवर्टा C ठीक ह A और C आपकर राइट होगा यानि कि यहां पर हम इसका पढ़ लेते हैं कि खिलाड़ी के आकरामक ब्योहर का प्रवाव कभी खिलाड़ी के लिए लाबदायक होता है तो कभी कभी नुकसान दे भी साबित होता है खिलाड़ी किसी भी दर्व के साथ खिल रहा है और वहां उ हो जाता है नेक्स कोंचन है मिलान करना है दुस चिन्ता व्यक्तित्व नेटित्व अह प्यर्णा है दुस चिन्ता क्या है एक फूर हो जाएगा इस्टतम कारेकलापों के ब्यक्तिगत छेत्र होते हैं एक फूर एन ब्यक्तित्व क्या है? साम ब्रितिक सिधान्द नेत्रित्व जो है हो जाएगा इसका बहुपच्छी मॉडल अभी प्रिड़ा हो जाएगा संग्यानात्मक मुल्यांकर सिधान इस प्रकार आपसर नमबर यहाँ पर राइड है एन नेक्स्ट कोश्चन है पांसो उनसर कोश्चन पढ़ने की जूरत नहीं है पांसो साट कोश्चन है अभी कर्थन से रिलेटेड है कि multi dimensional anxiety theory में भरिस्वाडी की जाती है ग्यानात्मक इसिति चिन्ता निस्पादन से नकरात्मक रूप से जुड़ा हुआ है परंतु somatic इसिति की चिन्ता निस्पादन से इन्वर्टेट वी रिती से जुड़ा हुआ है तरक R है कि निश्पादन, निर्वचन, सकरात्मक और नकरात्मक से प्रहावित होता है नकी सक्रीता की मात्रा से तो दोस्तों यहां पे आपका राइट हो जाएगा कि A और R दोनों सही है और R A का सही ब्याख्या नहीं है तो कौन सा आपसा नमबर A यहाँ पे राइट है नेक्ट कोचन है कि खेल मनविज्यानी भरोसा, शम्मान और विश्वस्नियता कैसे हासिल कर सकता है तो एक खेल मनविज्यानी जो होता है भरोसा, शम्मान और विश्वस्नियता कैसे हासिल कर सकता है तो वहाँ आसन्ममस्ति यहाँ पर राइट होगा गोपनियता की सीमा इस्थापित करके करता भी इसपस्ट करके और समय सीमा स्विकार करके भरोसा समान और विश्वसनिता को हासिल कर सकता है यानि कि किसी खेल में खेल मन विज्वसनिता और गोपनियता की सीमा इस्थापित करके करता भी इसपस्ट करके समय सीमा स्विकार करके खेलाड़े की विश्वसनिता को हासिल कर सकता है कि अभीप्रेडा का सुद्री करण सिधान्त किसके द्वारा दिया गया तो दोस्तों अभीप्रेडा का सुद्री करण सिधान्त जो है वह किसके द्वारा दिया गया तो पिछले वीडियो मैंने बताया था कि अभीप्रेडा का सुद्री करण सिधान्त किस ने दिया था तो इ इसकी नर्द वरा दिया गया अधिगम में अनुक्रियाओं पर जो अविपिड़ा का प्रभाव पड़ता है उसकी ब्याख्या के लिए इसकी नर्द ने सुद्रिरी करद सिधान के अधारा का आस्रे लेता है इसकी नर्द के अंसा जो भी अनुक्रिया सुद्रिरी करद तक प पहुचाने या घायल करने का लच्छ है किसके रूप में जाना जाता है ब्योहार का कोई भी रूप हो जिसका उद्देश से हो अन्य जीव को नुकसान पहुचाना या घायल करना उसका लच्छ होता है तो कौन सा ब्योहार कहाएगा आक्रमक्ता अग्रेशन ठीक है कहला आएगा नेक्ट कोच्छन है तनाओं के लच्छणों को राहत देने के लिए निर्मेजे कौन से तक्निक का इस्तमाल किया जाता है तो तनाओं के लच्छणों को राहत देने के लिए कौन से तक्निक का प्रयोग किया जाता है तो स्वतहजात प्रसिच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यह निए आउटोजेनिक ट्रेनिंग नेक्षाइ अभी प्रेड़ा की प्रकार हैं मैंने बताया था है दो प्रकार है वाहय और आंतरिक अभी प्रेड़ा तो कौन सा हो जाएगा एक और फोर कहा दिया हुआ है एक और फोर आपसे नमबर डी में जैसा कि आप जानते हैं यहां अभी प्रेड़ा क्या होता है वाहय अभी प्रेड़ा ब्यक्ति स्वय में अभी इच्छा से किसी कारे को नहीं करता वाहय अभी प्रेड़ा में जब खिलारी यह सोचकर प्रदसन करता है कि कुछ इनाम मिलेगा तो यह वाहय अभी प्रेड़ा होता है जैसे कि वाहय अभी को देती हैं किया से केंडरी मोटीव कहते हैं जिसे नकरात्मक अहिपड़ा भी कहते हैं यह जन्म से विद्वान नहीं होता अपी तो जन्म के पस्चा दिये दिये अपना रूप लेता है जैसे अपनत्व प्यार की भावना पुरुसकार डंड और जैसे आशकता यह सभी होंगे और दुसरा है आंत्रिक अहिपड़ा जैसे प्राथना ही प्राइब प्राड़ी में स्वेंदिस होता है जैसे भूख, प्यास, दर्द, मुक्ति, नेंद, अराम, आदी नेक्स कोश्चन है निवने में से कौन सा अभी प्रेडा का पच्छ नहीं है तो दोस्तों आ सकता है, प्रेडा है, प्रेडित करना है बड़ साहान उभूती नहीं है, सिम्पैती कभी अभी प्रेडा नहीं हो सकता यानि कि साहान उभूती अभी प्रेडा का पच्छ नहीं है, क्या क्या है अभी प्रेडा के सुरोतों में आ सकताओं का महत्पूर यगदान है प्रेडा हमारी मूलभूत असकताओं से उत्पन होनी वाली वे शक्तिया है जो ब्योहार को दिसा और उतिस से प्रदार्म करती है प्रेडित करना शरीर की एक आंतरिक क्रिया या दसा है एक विशेश प्रकार की बेवहार के लिए प्रेडित करती है जैसे भूख, प्यास, आदी नेक्ट पोशन है, अभी कथन से रिलेटेड है, अभी कथन ए है कि अच्छे निस्पादन के लिए एक अधिधिक महत्पूर कारक्या है, अभी प्रेडा है, अच्छे निस्पादन के लिए एक अधिधिक महत्पूर कारक्या है, अभी प्रेडा है, सही बात है, किसी भी अच् ग्रुप से प्रेडित होना बहुत जरूरी है इसके समझ में तरक आर है कि यह खिलागी को मुश्किल और चुनोती पूर्ट कारे करने के लिए बिवस करने वाला प्रेरग बल है तो बास सही है आप अगर किसी चीज़ के लिए प्रेडित हैं मोटिवेट हैं अभी प्रेडित हैं तो आप मुश्किल अचुनोती पूर्ट कारे करा हैं तो भी आप उसको पार कर जाते हैं तो यहां पर कौंसा आफसन र JACK हैं? 2 अधर अधर को प्रेदित हैं कि आप पर कुछ भी नहीं सही हो सकता किया हमाना है कि इस्टार लगा हुआ है कि क्रो यंद प्रो ने समव्यक की परिवासा देती हुए कहा है कि समव्यक जो है ब्यक्ति के आंत्रिक समायोजन की वह इस्तिती है जिससे वह सुरच्छा और कल्याण के लिए कारे करता जैसे सुख, दुख, भैभीत होना, यह सब क्या है? समवेख हैं, हमारे emotions हैं, यह आंतरी अपने आप होता है, इमोषन है, कौन सा आनुखा भाव मनुसेमें ही पाए जाता है? दोस्तों, प्यार करना, डर, कुरॉल, सब ही जीवन पाए जाता है, बट हसना यह मनुस्य में ही अनुखा यह भाव है इमोसन है जो पाए जाता है यानि कि भाव यानि सम्वेग जिसे हम इमोसन कहते हैं प्राणी का एक आंतरीक अनुखाव है क्या है आंतरीक बाहस नहीं होता आप किसी ने आपको कुछ भला बुरा बोल दिया तो आप दुखी हो गए आपके कोई अच्छा काम हो गया तो आप खुसी हो गया यह सम्वेग इमोसन है जिसे उसकी मानसिक इसिती एक उथल पुथल के रूप में प्यक्तु होती है सम्वेग पसु पच्छी बालक ब्रिट सम्वेग में पाय जाते हैं हसना लाफिंग एक ऐसा अनुखा सम्वेग भाव है जो किवल मनुस में ही पाय जाता है नेक्स कोशन है दोस्तो सारिक सिच्छा का चरित्र जो है बहु आयामी है इसकी बिसेवस्तो किसे ली गई है तो जो चरित्र की बात आजाए ब्योहार की बात आजाए तो ब्योहार भी ज्यान हो जाएगा ऌनिस्ति की सारिक विकास तथा कायों के समझेत संपादन मे सहायक होती है मन्य विज्ञान के इुक का प्रारम होते ही सारे विज्ञान के कारे कर्म तथा संगठन में बैज्यानिक दिश्टी कोड का सामावेस हुआ है फलता बच्चों की अभिरोची, प्रवित्ती, उम्र, छंता को ध्यार में रखकर साइस सिच्छा की पाठो का निर्मार हुआ है या विवार विग्यान से लिया गया है नेशा दोस्तों मुवेरे सब्द के साथ जुड़ा हुआ है जो अभिप्रेडा है यह लैटीन सब्द मुवेरे से लिया गया है जिसका अर्थ होता है तो मुवेरे सब्द के साथ संबंध है तो यहाँ पे प्रेडा हो जाएगा और आकरमर हो जाएगा इन दोनों के साथ जु आफिर नंबर c 2 और 3 जाए को नेक्ट है दोस्तो ब्यक्ती से संबंधित मनोबिग्यानिक निक कहलई का चैन किजिए कि ज caliber 53 से संबंधित मनोबिग्यानिक पहलई का चैन है आपका आफिक पर 40 यह आपर राइट है मेंटल टफनेस सेलफ कांसेप्ट मोटिवेशन टीमवर्क या यूजी सी नेट का पेपर का कोस्टन है तो ऐसा कोस्टन तो नहीं आ सकता है फिर भी देख लेते हैं नेट है प्राकितिक अभिपेड़ा को किस नाम से जाना जाता है तो यह सरल इजी कोस्टन है एक दम यैसे कि एभिपेड़ा दो प्रकरका होता है आंत्रिक और वह को प्राकितिक अभिपेड़ा और प्राथमिक अभिपेड़ा कहाता है और तो यहां पर कौन सा यंप सांज मोगा आंत्रिक अज़ी speaks कौोस्टनेस आपको समझत अगया होगा और है एक वीडीयो और रहेगा आपको छी जिससे छे साथ पांच शे वीडियो हो जाएंगे इससे बाहर आपको और रिलेटेट कोश्चन नहीं आ सकता और वीडियो को जाते जाते सेयर भी कीजिए जो भी डाउट हो कमेंट में बताइए और फर्स बार विजिट कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए बिल